नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और मैं आपके लिए लेके आया हूँ इन्फॉर्मेशन एक जॉब रिलेटेड, जो कि मैं हमेशा आपको बताता रहता हूँ। कहीं पे भी कोई जॉब से रिलेटेड कोई एडवर्टीजमेंट होता है या कुछ होता है, ऑल्दो थोड़ा सा पुराना एडवर्टीजमेंट है लेकिन अभी भी हमारे पास अपॉर्चुनिटी है इसको भरने की। तो दोस्तों ये जो भर्ती निकली है वो है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में रेलवे के अंदर, है ना। ऑल्दो ये है कॉन्ट्रेक्चुअल और पार्ट टाइम जॉब जो आपको दे सकती है काफी सारे बेनिफिट भी। अगर आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी दूसरी नजर नहीं आ रही तो आप इस अपॉर्चुनिटी का भी फायदा उठा सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं north central railway college Tundla district ने ये वैकेंसी, और ये वॉक इन इंटरव्यू है। आप इसमें देख सकते हैं कि यहां पर जो है, है ना, हाँ, ये आपका टी टी ए मतलब पीजीटी, टी पी, पीआरटी और टीजीटी सबके लिए है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं ये बता रहे हैं कि ये purely part time contractual basis job है, है ना। और इसमें वॉक इन इंटरव्यू है जिसके लिए आप अगर जाएंगे तो सीधा वॉक इन इंटरव्यू से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। थोड़ा सा और देख लेते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस इन्होंने रखी हुई है। There will be no facility of railway will be provided like leave medical. तो रेलवे की फैसिलिटी इसमें अभी फिलहाल नहीं दी जा रही है, ठीक है। आप ये देख लीजिए कौन कौन सी भर्ती है इसमें, है ना। पीजीटी की हमारे पास है केमिस्ट्री में, देखिए पीजीटी की कौन कौन सी है, केमिस्ट्री में है, ज्योग्राफी में है, इंग्लिश, कॉमर्स, हिस्ट्री और ये सब है, ठीक है। टोटल पोस्ट जो है वो एक बार देख लीजिए। टोटल पोस्ट जो है यहां पर निकली है असिस्टेंट टीचर, है ना। अगर मैं देखूं तो ये जो टीजीटी वाली है ये ग्यारह पोस्ट निकली है, ठीक है। यूआर के लिए छह है, ओबीसी के लिए तीन है, एससी के लिए, है ना, एसटी के लिए इसमें कोई नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक निकली हुई है, राइट। तो ये आपका पीजीटी का है। अगर आप टीजीटी में जाएंगे तो टीजीटी के अंदर ये आठ पोस्ट निकली हुई है। टीजीटी के अंदर जो है ये आठ पोस्ट निकली हुई है, जिसमें यूआर की वन है, ओबीसी की तीन है, एससी एससी की नील है, एसटी की वन है, ईडब्ल्यूएस की टू है, पीडब्ल्यूडी की वन है, राइट। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे PTI male music English teacher की है, ठीक है, मैथ्स और साइंस की मिलाकर तीन है। और पीआरटी अगर मैं देखूं, पीआरटी के अंदर जो है मतलब छह पोस्ट निकली है। तो टोटल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो ये पच्चीस पोस्ट है जो वहां पर निकली हुई है, है ना। टोटल आपकी पच्चीस पोस्ट है और इसमें सैलरी जो है वो फिक्स आपकी यहां पर दे रखी है, कंसोलिडेटेड मंथली रेम्यूनरेशन सत्ताईस हजार पांच सौ का जो है वो पीजीटी को मिल सकता है, ठीक है। और बाकी जो टीजीटी के लिए है वो छब्बीस हजार दो सौ पचास का है, राइट। और अगर मैं देखूं तो पीआरटी के लिए इक्कीस हजार दो सौ पचास का है। अब देखिए यहां पर यह बता रहे हैं आपको कि इसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। बीएड और equivalent degree from recognised university, proficiency होनी चाहिए आपकी इंग्लिश एंड हिंदी के अंदर, ये सब बातें यहां पर हो रही है दोस्तों।
ठीक है, टीजीटी के लिए ऑब्वियस बात है कि टीजीटी के लिए दोस्तों आपको ये ध्यान रखना, bachelor degree in mathematics with any of the two following subject, physics, chemistry, electronic, computer science, statistics. तो इन दोनों में से कोई होना चाहिए अलॉन्ग विद मैथमेटिक्स, तो वो आपको यहाँ पर बोल रहे हैं मैथ्स और साइंस के लिए जो निकल रही है। अब इसमें एक बात बस यहाँ पर दिखने वाली है कि क्या इन्होंने क्या कहते हैं, यस, अगर आप देखो सीटेट एलिमेंट्री स्टेज पीआरटी भर रहे हैं तो अपर प्राइमरी लेवल जो है वो अगर आप टीजीटी भर रहे हैं तो राइट, ये ध्यान रखिएगा। तो ये मेरे ख्याल से एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आप लोग आ, क्या कहते हैं इसको ऑप्शन को रखना चाहते हैं। इसका मैं आपको इंटरव्यू बता देता हूं। यहाँ पर लिखा हुआ list of candidate interview will be displayed on the college notice board on तीन आठ। तो ये तीन आठ को नोटिस पे बता दिया जाएगा। और देखिए यहाँ पे आपको बता रहा है कि कैसे उसको करना है। फोटोस्टेट देखिए यहाँ पर application along with duly attested photostat copy should be इतना to register post only before बाईस सात, बाईस सात से पहले पहले रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा तीन बजे से पहले पहले ये जो है आपकी इंफॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट और बाकी चीजें पहुंच जानी चाहिए, है ना। और देखिए और क्या है, there be exception for five marks education reserve category के लिए फाइव परसेंट का है जो डिस्क वो है, है ना। अदरवाइज आपका क्या होना चाहिए, senior secondary school fifty percent mark with immediate fifty percent और इक्विवेलेंट, वो सब नॉर्मल रिक्वायरमेंट ही है जो आपकी पहले ही रहती है, ठीक है। और ये देखिए ये इंटरव्यू की डेट्स दे रखी है। इंटरव्यू पीजीटी के इंटरव्यू जो है वो पांच पांच तारीख आठ यानी अगस्त आठ में आपको देखने को मिलेंगे। और इंटरव्यू टीजीटी के लिए छह तारीख को है, इंटरव्यू पीआरटी के लिए सात तारीख को है, ठीक है। और कैटेगरी वाइज भी आपको दे रखा है उसमें, ठीक है, कि कैटेगरी वाइज कब है। यूआर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी जो है वो पीआरटी के साढ़े आठ है और ये है कब, सात तारीख को। और पीआरटी के जो है वो आपके ओबीसी एसटी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वो आठ तारीख को। इन्होंने ये भी बोला है कि अगर मानिए एप्लीकेंट्स ज्यादा होते हैं तो एक रिटन टेस्ट भी लिया जा सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि सेम डे इंटरव्यू ना होकर अगर ज्यादा है कैंडिडेट तो अगले दिन भी वो है ना आपको बुला सकते हैं। तो वो अपनी लॉजिंग एकोमोडेशन वो अकॉर्डिंगली करने को बोल रहे हैं, ठीक। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसको भी फिलअप कर सकते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो केवीएस में परमानेंट जॉब से पहले बहुत कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब करते हैं, डी ट्रिपल एस बी में कॉन्ट्रेक्चुअल करते हैं, तो मेरे को लगता है कि ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हमारे सामने होती है, तो इसको भी आप फिलअप कर सकते हैं। बाकी आपको ये जानकारी है, आपके नंबर दे रखे eight one seven eight nine seven zero, testbook से भी आप लोग जुड़ सकते हैं, testbook ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल होते हैं, उनको भी ट्राई कर सकते हैं, राइट। चलिए, thank you so much. My name is Deepak, bye bye everyone.